अगली खबर की तरफ जो निकल के सामने आ रही है काली मिर्च की तो आपको बता दे कि काली मिर्च में अभी उत्पादक मंडियों में मांग कमजोर बनी वी है कोचिन के वेपारी कह रही है कि उत्तर भारत की तेज गर्मी काली मिर्च का उठाव कमजोर कर रही है बीते कई दिनों से कोचिन में अनगार बल्ड काली मीच 515 रुपे से 520 रुपे बिक रही थी जो अब 514 रुपे के औसत दामों पर आ गई है जबकि गार बल्ड क्वालेटी कोचिन में 535 से 540 रुपे बिक रही थी और अब ये कोचीन में काली मीर्च के दाम 534 रहे गई हैं दरसल भले ही स्टॉक काली मीर्च का कमजोर है पर कई मंडियों में विदेश की काली मीर्च स्थानिय माल के दामों पर भी दबाव बना रही है तो यानि की सिर्फ मौसम ही एकलोता फैक्टर नहीं है जो काली मीर्च की कीमतों में गिरावट का कारण बन रहा है और नहीं मांग इतनी जादा कमजोर हुई है मांग हलकी सी कमजोर है लेकिन जो मेजर फैक्टर बन रहा है काली मीर्च की कीमतों में गिरावट का वो है विदेशों की काली मीर्च विदेशों की काली मिट जो भारत में आयात हो रही है उससे गरेलू काली मिट का जो बजार है उसमें दबाब देखने को मिल रहा है